अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज एक ऐसी बड़ी बीमारी से मेरे भाइयाँ फेस कर रही, आ, खाना पीना पूरा वेस्ट हो जाता, उनकी ज़िंदगी एक्चुअल में बर्बाद हो जाती समझिए। ऐसी कंडीशन में आके रुक जाती, ना सही से खा सकती ना पी सकती, अपनी ज़िंदगी खुद नहीं जी सकते, किसी के ऊपर डिपेंड होना डिपेंड होना पड़ता। तो बीमारी कौन सी है? kidney फेल हो जाना। दोनों किडनियाँ फेल होने के बाद डायलिसिस पे आके रुक जाना एक बहुत बुरी कंडीशन है। तो मेरे भाइयों को सबसे पहले एक बात सजेस्ट करना चाहता हूँ, जिनका भी हाई क्रिएटिनिन है, जिसका क्रिएटिनिन बढ़ा हुआ है, जिनका भी kidney पे इन्फेक्शन है, जिसके भी किडनियाँ फेल होके है, डायलिसिस कराने से पहले ये जो मैं चीज़ बता रहा हूँ ये एक एक बार फार्मूला करके देखिए। ये फार्मूला करने के बाद में आपको फ़ायदा पहुँचेगा तो आप डायलिसिस कराने की ज़रूरत नहीं पड़ती, क्योंकि डायलिसिस परमानेंट सॉल्यूशन नहीं है आपके लिए, वो एक प्रोसीजर है। तो मेरे भाई ये समझना, समझ के डायलिसिस कराने से पहले जड़ी बूटियों में थोड़ा आइए, जड़ी बूटियाँ इस्तेमाल करके देखिए, अपना डेली रूटीन थोड़ा चेंज करिए, खाने पीने में ज़रा चेंजेस करिए, इससे आपका kidney इन्फेक्शन ख़त्म होते आता। आपकी किडनियों को री एनर्जी मिलने की कुछ जड़ी बूटियाँ हैं उसे इस्तेमाल करिए, क्रिएटिनिन लेवल कम होता, ब्लड यूरिया कम हो जाता, आपका बीपी नॉर्मल पे आ जाता इंशाअल्लाह। तो जड़ी बूटियाँ क्या है और तरीक़ा क्या है इलाज करने का, पूरा डिटेल से बता रहा हूँ। आप भी सुनिए, आपके दोस्तों के, आपके भाइयों तक पहुंचाइए, क्योंकि आज आपको ज़रूरत नहीं पड़ेगी वीडियो, ऐसे कितने की भाइयों को ज़रूरत पड़ती है वीडियो की, क्योंकि ज़रूरत है भाइयों को, तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। तो सबसे पहले औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पनाह मांगता हूँ मैं अल्लाह की शैतान मरदूद से बचने के लिए। शुरू करता हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। दोस्तों, भाइयों, बहनों, आ, सबसे पहले kidney प्रॉब्लम। Kidney प्रॉब्लम एक ऐसा सिचुएशन है जिसमें क्रिएटिनिन लेवल हाई होता, यूरिन सही से पास नहीं होता, मोशन सही से ना होने की वजह से क्या होता, क्रिएटिनिन लेवल हाई होता, ब्लड यूरिया बढ़ता। ये होने के वजह बहुत सारे हैं। हाई बीपी के वजह से होता, या ज़्यादा टैबलेट्स पेन किलर्स वगैरह खाने से होता, या शराब गुटखा ज़्यादा इस्तेमाल करने से होता, या अपना डेली रूटीन ज़्यादा ख़राब रहेगा, सही टाइम पे नहीं खाना, या ज़्यादा ऑयल आइटम, ज़्यादा बाहर का रेडीमेड आइटम खाना, ज़्यादा टेस्टी टेस्टी फूड खाना, ये चीज़ों से भी होने का पूरा चांसेस रहता। तो ऐसे चीज़ों से बचिए। इसके अलावा खाने पीने में परहेज़, गोश्त मच्छी अंडा ज़रा परहेज़ करिए। जो भी जिसे भी kidney का प्रॉब्लम है, जो भी डायलिसिस करा रहे हैं, वो लोग नॉन वेज परहेज़ करना, दूध का आइटम परहेज़ करना। और इसके अलावा बाहर का जो रेडीमेड आइटम, पैकेट आइटम्स मिलता, बेकरी आइटम्स, ऐसे चीज़ें, उसको परहेज़ करना। और नॉर्मली तो गुटखा, तंबाकू, सिगरेट ऐसे चीज़ों तो परहेज़ करना चाहिए किसी भी हालत में। इसके अलावा खाने पीने की चीज़ों में तरकारी थोड़ा बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं, भिंडी, कद्दू, तुरई, ऐसे चीज़ें थोड़े बहुत इस्तेमाल करिए। और डिटेल से जानने के लिए यूट्यूब में वीडियो से देख के आप फॉलो कर ले सकते हैं। इसके अलावा फ्रूट्स में आप एप्पल खा सकते हैं, थोड़ा बहुत पपई खा सकते हैं, ऐसे चीज़ें थोड़े बहुत इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके अलावा पानी सबसे पहले चेंज करना आपका, जो भी kidney पेशेंट्स है, जिसका भी डायलिसिस चल रहा, उन लोगों का पानी चेंज करना, सादा पानी बिल्कुल टच नहीं करना। तो क्या करना है, एक लीटर पानी लेना, एक लीटर पानी में बीस Peepal Ke Patte, इसके अलावा 20 ग्राम घोकरू के कांटे, ये आपको दवा साज के दुकान में मिलते, घोकरू के कांटे, पीपल का पत्ता झाड़ में मिलता, ये दोनों चीज़ें। और पुनर्नवा की भाजी, इसे आप ठिकरी की भी ठिकरी की भी भाजी बोलते हैं। तो ये तीन चीज़ों को भी अगर आप नहीं पहचानते तो गूगल में सर्च करिए, पीपल का पत्ता, घोकरू के कांटे, पुनर्नवा, तीनों चीज़ों को भी गूगल में सर्च करके पहचान लीजिए। तीनों चीज़ों को भी 20 पीपल के पत्ते, 20 ग्राम घोकरू के कांटे और थोड़ी सी पुनर्नवा की भाजी, तीनों चीज़ों को एक लीटर पानी में डाल के बॉईल करना, उसको अच्छे से पकाना, पानी में पका के 750 एम एल बनाना बॉटल, बॉटल में डाल के रख के ठंडा होने के बाद में सुबह से शाम तक थोड़ा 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 पीना। जब भी आपको पानी की ज़रूरत पड़ती है उस टाइम पे ये पानी इस्तेमाल करना, सादा पानी बिल्कुल बंद। इसके अलावा बाहर का रेडीमेड आइटम परहेज़ करिए। और जो भी बीपी का, जिसका भी बीपी हाई रहता, उन लोगों पाबंदी से बीपी का टैबलेट इस्तेमाल करना, वो मिस नहीं करना कभी भी। इसके अलावा जो भी अगर किसका भी डायलिसिस चल रहा ऑलरेडी, तो डायलिसिस पाबंदी से कराइए फ़िलहाल, क्योंकि ऑलरेडी आपका डायलिसिस चल रहा तो उसको अचानक नहीं रोक सकते। तबीयत आपकी धीरे धीरे कम अच्छी होने के बाद में, क्रिएटिनिन लेवल कम होने के बाद में धीरे धीरे डायलिसिस को स्टॉप कर लेते आ सकते हैं, अचानक डायलिसिस स्टॉप नहीं करना। इसके अलावा हमारे पास कुछ मेडिसिन मिलते, वो भी मंगवा के इस्तेमाल करेंगे तो और आपको जल्दी फ़ायदा रिकवर हो जाता है इंशाअल्लाह। तो ज़्यादा अपने पास आके आप मुलाकात करके ज़्यादा इल्म हासिल कर सकते हैं इसके बारे में, या कॉल करके बात कर सकते हैं, या व्हाट्सअप में बात कर सकते हैं। Mobile number seven three four nine six seven six eight six three, eight zero seven four double two nine eight six zero. और मैं हर महीना इंशाअल्लाह, आप लोग ख़ुद नहीं आ सकते, डायलिसिस पेशेंट, कैंसर पेशेंट ख़ुद नहीं आ सकते, मैं बैठे सो प्लेस में, तो मैं ख़ुद आ रहा हूँ आप लोगों के पास, आप लोगों की दुआ से, अल्लाह के फजलों करम से हर महीना दो तारीख और तीन तारीख बेंगलुरु को, चार तारीख और पाँच तारीख शादनगर, हैदराबाद के करीब शादनगर को आ रहा हूँ। Farooq Nagar advocate colony petrol pump के पीछे, भारत पेट्रोल पंप के पीछे ताहिर ऑफिस में हर महीना चार तारीख पाँच तारीख। इसके अलावा छः तारीख को बीदर में मिलूँगा। बीदर में जामिया हाशमिया मदरसा, दुल्हन दरवाज़ा, चुन्ना भट्टी रोड, चुन्ना भट्टी, तो वहाँ पे इंशाअल्लाह हर महीना छः तारीख को मिलूँगा। इसके अलावा सात तारीख और आठ तारीख नांदेड़ महाराष्ट्र, आप लोगों के लिए ख़ासकर मैं आ रहा हूँ इतनी दूर दूर सफ़र करके, सात तारीख और आठ तारीख नांदेड़ महाराष्ट्र को, तो वहाँ पे भी आके मुलाकात कर सकते हैं आप। वहाँ पे अनवर फंक्शन हॉल, खुतबे चौरस्ता, ईदगाह के पास, वहाँ पे भी आके मुलाकात कर सकते हैं अनवर फंक्शन हॉल में सात तारीख और आठ तारीख। इसके अलावा दस तारीख और ग्यारह तारीख में विजयवाड़ा को आ रहा हूँ। विजयवाड़ा में जो भी मेरे भाई परेशान हैं वो लोग भी आके मुलाकात कर सकते हैं ग्यारह तारीख और बारह तारीख विजयवाड़ा। तो विजयवाड़ा का एड्रेस मैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, लेकिन पूरी मालूम मालूमात हासिल करने के वास्ते जो मेरा मोबाइल नंबर दिया वो नंबर पे फ़ोन करके बात करिए, आप मालूमात हासिल कर सकते हैं। तो मेरे भाइयों को लास्ट में यही बोलना चाहता हूँ मैं आपको, kidney इन्फेक्शन जिसका भी रहता, जिसका भी kidney इन्फेक्शन रहता, उन लोगों और जिसका भी क्रिएटिनिन लेवल हाई रहता उन लोग डायलिसिस कराने से पहले जड़ी बूटी इस्तेमाल करके देखिए, बहुत फ़ायदा होता आपको। लेकिन एक बार डायलिसिस कराएंगे तो फिर मुश्किल होती है आपकी ज़िंदगी। तो बात सलामत है, फुल खिलते रहेंगे, आपकी मेरी ज़िंदगी सलामत है, इंशाअल्लाह फिर मिलते रहेंगे। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।